नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि आज हिंदी दिवस है। आज ही के दिन सन उन्नीस सौ उनचास में हिंदी भाषा को राजभाषा के रूप में मान्यता मिली थी और तब से चौदह सितंबर को हम हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। तो इस अवसर पर मैं भारतेंदु हरिश्चंद्र जी द्वारा लिखित एक सुप्रसिद्ध कविता निज भाषा उन्नति अहै सुनाऊंगी। निज भाषा उन्नति अहै सब उन्नति को मूल, बिनु निज भाषा ज्ञान के मिटत न हिय को सूल। अंग्रेजी पढ़ के यद्यपि सब गुण होत प्रवीण, पै निज भाषा ज्ञान बिन रहत हीन के हीन। उन्नति पूरी है तबहि जब घर उन्नति होय, निज शरीर उन्नति किए रहत मूढ़ सब कोय। निज भाषा उन्नति बिना कबहु न ह्वै हैं सोय, लाख उपाय अनेक यों भले करे किन कोय। इक भाषा इक जीव इक मति सब घर के लोग, तबै बनत है सबन सो मिटत मूढ़ता सोग। और एक अति लाभ यह या में प्रगट लखात, निज भाषा में कीजिए जो विद्या की बात। तह सुनि पावै लाभ सब बात सुनै जो कोय, यह गुण भाषा और मह कबहूँ नाही होय। विविध कला शिक्षा अमित ज्ञान अनेक प्रकार, सब देशन से लै करहु भाषा माहि प्रचार। भारत में सब भिन्न अति ताहि सो उत्पात, विविध देश मतहु विविध भाषा विविध लखात। सब मिल तासों छाड़ि कै दूजे और उपाय, उन्नति भाषा की करहु अहो भ्रातगण आए। हमें यह प्रयास करना चाहिए कि अधिक से अधिक हम अपनी मातृभाषा हिंदी भाषा का प्रयोग करें। यह तीसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है। हमें अपनी मातृभाषा के उन्नति में सहायक बनना चाहिए, जिससे हमारी भी उन्नति हो सके। जैसा कि भारतेंदु जी ने इस कविता में भी कहा है, निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल। तो इसी के साथ आप सभी को हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।